फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि project report and projected balance sheet में डिफरेंस क्या होता है। ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूं, आप लोगों ने शायद ये प्रॉब्लम फेस करी होगी, मैंने तो कई बार करी है। क्लाइंट का फोन आता है कि सर वो बैंक जो है Project Report मांग रहा है, ठीक है बना के दे देते हैं। दो तीन दिन के बाद कॉल आता है कि सर वो बैंक कह रहा है ना कि आने वाले तीन सालों की बैलेंस शीट बना के मुझे दे दीजिए, और Project Report नहीं वो बैलेंस शीट। तब मैं उनसे पूछता हूँ कि वो Projected Balance Sheet मांग रहे हैं, तो वो कहते हैं कि हाँ हाँ सर वही मांग रहे हैं, वही मांग रहे हैं। तो क्लाइंट को भी कई बार नॉलेज नहीं होती है, तो वो सब मतलब उनको लगता है Project Report मतलब सब कुछ उसी में आ जाता है। ऐसा नहीं है, Project Report एक अलग चीज होती है और प्रोजेक्टेड एक अलग चीज होती है। तो कभी आपके पास क्लाइंट आए या बैंक के साथ आप डील कर रहे हो, बैंक आपसे अगर प्रोजेक्टेड मांग रहा है तो उसका मतलब क्या है, Project Report मांग रहा है तो उसका क्या मतलब है, दोनों अलग-अलग चीज होती हैं। उसी के ऊपर मैं ये वीडियो बना रहा हूं। पहले देखिए जो Project Report होती है, ठीक है, और सीएमए डेटा, कई बार ये भी कंफ्यूजन होता है, सर सीएमए डेटा क्या होता है, Project Report क्या होती है। सर दोनों सेम चीज हैं। जो हम लोग एक्सेल में बनाते हैं उसको क्या बोलते हैं, सीएमए डेटा, और उसी को ही Project Report बोलते हैं जब आप उसके साथ एक वर्ड की फाइल अटैच करते हो। और वर्ड की फाइल क्या होती है, जिसमें आप बताते हो कि भाई मेरा नाम ये है, ये एक्सपीरियंस है, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो तो कैसे मैन्युफैक्चरिंग करोगे, रॉ मटेरियल कहाँ से लाओगे, कैसे बना के कैसे बेचोगे, ट्रेडिंग कर रहे हो तो कहाँ से परचेज करोगे, आगे कहाँ बेचोगे, क्या स्कोप है, आगे अपने बिजनेस को कैसे एक्सपेंड करोगे। तो ये सारी चीज़ें आप वर्ड पे लिख के बताते हो, इसका कोई स्पेसिफिक फॉर्मेट नहीं होता है, वर्ड पे आप लिख करके बता सकते हो। तो उसको मिला के और प्लस एक्सेल डेटा, उसको बोलते हैं पूरा Project Report. लेकिन आजकल वर्ड की फाइल कोई नहीं मांगता है, तो इसीलिए Project Report का मतलब होता है सीएमए डेटा और सीएमए डेटा का मतलब होता है Project Report. अब ये होता क्या है Project Report, ये एक तरीके से प्रोजेक्ट के बारे में डिटेल एक एक चीज का एनालिसिस होता है कि आपका फ्यूचर में सिर्फ, सिर्फ फिगर्स नहीं, रेशियो एनालिसिस, और इसी में एनालाइज कर, बैंक करता है आपकी बोरोवर कैपेसिटी, जिसको लोन दिया जा रहा है उसकी कैपेसिटी कितनी है। ऐसा तो नहीं है कि कैपेसिटी उसकी सिर्फ पांच लाख की है और उसने लोन अप्लाई किया हुआ है बीस लाख का, तो भाई आपको बीस लाख का लोन नहीं मिलेगा, जितनी आपकी बोरोवर कैपेसिटी है उतना ही लोन आपको मिलेगा। और बैंक उसको कैसे एनालाइज करेगा, जब वो आपसे आपकी Project Report डिमांड करेगा और तब वो आपकी जो है रेशियो एनालिसिस, आपकी रीपेमेंट कैपेसिटी, ये सारी चीज़ें एनालाइज करता है, उसको बोलते हैं Project Report. जबकि projected का मतलब होता है Projected Balance Sheet. इसका अपना एक स्पेसिफिक फॉर्मेट होता है और ये डिटेल में नहीं होता है, इसमें सिंपली प्रोजेक्शन होता है कि आने वाले सालों में कितनी एसेट और कितनी लायबिलिटीज आपके पास होने वाली है। और फॉर्मेट क्या होता है, जो नॉर्मल बैलेंस शीट, जो टी शेप की बैलेंस शीट बनती है, वही फॉर्मेट होता है Projected Balance Sheet का। तो अगर मैं बात करूं, अगर आप सीसी या टर्म लोन के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं, किसके लिए, कैश क्रेडिट या टर्म लोन, तो 100% पॉसिबिलिटीज है बैंक आपसे Project Report की ही डिमांड करने वाला है अगर आप सीसी या टर्म लोन के लिए जा रहे हैं तो। ठीक हो गया। जबकि projected कब मांगी जाती है, कई बार ऐसा भी हो सकता है कि Project Report भी बैंक आपसे मांगे और Projected Balance Sheet भी आपसे मांगी जाए, दोनों चीजें बैंक मांग सकता है। प्रोजेक्ट, Project Report भी मांगेगा एनालिसिस करने के लिए और Projected Balance Sheet भी मांगेगा। तो ये तो हो गया कि कब कब आपसे Projected Balance Sheet मांग सकता है। उसके अलावा कई बार क्या होता है, आप बिजनेसमैन हैं, अगर सैलरी एम्प्लॉय, एम्प्लॉय हैं आप तो कोई टेंशन नहीं है, आपका फॉर्म 16 आईटीआर से ही आपका होम लोन या पर्सनल लोन जो है वो सैंक्शन हो जाता है, उसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती है। ठीक है, होम लोन पर्सनल लोन आपका आईटीआर से सैलरी स्लिप से हो जाता है। लेकिन अगर आप बिजनेसमैन हैं और आप अप्लाई कर रहे हैं होम लोन या पर्सनल लोन, तो बहुत हद तक चांस है कि वहां पर आपसे Project Report नहीं मांगा जाएगा, वहां पर आपसे Projected Balance Sheet मांगी जाएगी। बिकॉज वहां पर फिर जो है ना सीसी और टर्म लोन की तरह ratio analysis, borrower capacity, capacity analysis वो सब नहीं चेक किया जाता है। सिंपली बहुत बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि वहां पर आपसे Projected Balance Sheet मांगी जाएगी। तो अगर आप होम लोन और पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं and you are a businessman या आपका क्लाइंट बिजनेस, बिजनेसमैन है, तो बहुत हद तक चांस है कि बैंक आपसे Projected Balance Sheet मांगेगा। यहां पर भी हो सकता है आपसे Project Report बैंक मांगे, लेकिन बहुत हायर चांस है कि वहां पर Projected Balance Sheet ही आपको सबमिट करनी पड़ेगी। ठीक है सर, तो अगर इस एनालिसिस के बाद मैं आपको बताऊं तो Project Report जो है वो ब्रॉडर एस्पेक्ट्स को कवर करता है। ये सिर्फ बैलेंस शीट नहीं होता है, जैसे बैलेंस शीट में फिगर्स पड़ी होती है, इस तरफ एसेट इस तरफ लायबिलिटीज, नो, इसमें बैलेंस शीट का पार्ट तो होता ही है, बट उसके अलावा एक ब्रॉडर पिक्चर कवर करता है, cash flow, DSCR ratio, current ratio, ठीक है, in, in, interest service ratio, charts वगैरह, चार्ट एनालिसिस, मतलब सब कुछ होता है इसमें। तो ये ब्रॉडर पिक्चर कवर करती है कौन, Project Report. जबकि Projected Balance Sheet क्या होती है, वो तो कुछ भी नहीं होती, सिंपली आपकी जो, अ, फॉर्मेट होता है बैलेंस शीट का उसी पर बनाया जाता है और सिर्फ फाइनेंशियल पोजीशन को ही कवर करती है। इसमें कोई वर्ड का फॉर्मेट नहीं होता है, इसमें कोई अलग से रेशियो एनालिसिस की शीट नहीं होती है, सिर्फ एसेट लाइबिलिटीज की फिगर्स जाती हैं आने वाले सालों के लिए। अच्छा सर, अब अगर मैं आपको सिंपली लेके चलूं, कहाँ लेके चलूं, दोनों के फॉर्मेट के ऊपर, तो आपको और जो डिफरेंस है ना वो क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले आपको मैं लेके चल रहा हूं प्रोजेक्ट, Projected Balance Sheet के ऊपर। अब आप देखो, ये वो फॉर्मेट है जिससे हम सब फैमिलियर हैं। ये, यही नॉर्मल बैलेंस शीट होती है, इसी से ही बैलेंस शीट बनाई जाती है। तो इसी को ही अपन बोलते हैं Projected Balance Sheet भी। ऐसा नहीं कि Projected Balance Sheet का कोई अलग से फॉर्मेट होता है। तो ये जो फिगर्स आ रही हैं, अब आप इसमें देखो, यही फिगर्स Projected Balance Sheet की है फर्स्ट ईयर की, फिर नेक्स्ट ईयर फिर सेम, अगले साल सेम, अगले साल सेम, नेक्स्ट ईयर फिर सेम। तो ये सिर्फ क्या है, Projected Balance Sheet. ठीक है सर, अब अगर मैं आपको लेके चलूं projected, अ, Project Report की तरफ, तो अब इसमें देखिए आप, इसमें सबसे पहले तो सारी चीजें आती हैं कि भाई आप लोन किसके किसके लिए लेने, लेने जा रहे हो, उसमें आपका फंड कितना है, है ना, लोन कितना होगा, एक तो ये एनालिसिस रहता है। ठीक है सर, उसके बाद डेप्रिसिएशन वगैरह। अच्छा, अब आ जाइए, ये है प्रॉफिट एंड लॉस। ठीक है, तो प्रॉफिट एंड लॉस में तो सारी फिगर्स हैं, डिफरेंस क्या है, यहाँ पर टी शेप में है, यहाँ वर्टिकल में है, दोनों सेम चीजें हैं। कई बार ये भी कंफ्यूजन होता है, सर हमें Project Report तो बनाना आता है, प्रोजेक्टेड बनाना नहीं आता है। अरे जब आपने Project Report बना ली तो प्रोजेक्टेड बनाने में क्या है, कुछ भी नहीं है। सिर्फ ये क्या है, ये वर्टिकल फॉर्मेट में है और ये टी शेप में है, बस आपको फिगर कॉपी पेस्ट तो करनी है। तो देखिए profit and loss Project Report balance sheet को इंक्लूड करती है, बट उसके अलावा देखिए कैश फ्लो एनालिसिस भी है यहाँ पर, रीपेमेंट का शेड्यूल भी आपको शो करना पड़ता है, एमपीबीएफ का एनालिसिस भी होता है, मैक्सिमम कितना आपको लोन मिल सकता है। उसके अलावा अलग-अलग रेशियो एनालिसिस होते हैं, current, uh, current ratio, profit to total asset ratio, sale का रेशियो, टर्नओवर का रेशियो, आईएससीआर रेशियो। उसके अलावा debt service coverage ratio analysis होता है, चार्ट्स एनालिसिस होते हैं कि भाई आपकी सेल, आपका खर्चे कैसे बढ़ रहे हैं। तो ये डिटेल में रिपोर्ट होती है। कोई भी बैंक आपको लोन देगा तो वो आपका जो भी प्रोजेक्ट है उसको डिटेल में एनालाइज करेगा। क्यों? क्योंकि जो सीसी और टर्म लोन होता है वो डायरेक्टली जुड़ा होता है किससे, आपके बिजनेस से। आप सीसी लोगे तो वो कहाँ यूज होगी, आपके बिजनेस के डे टू डे एक्सपेंस के लिए। आप फिक्स्ड एसेट्स परचेज करोगे तो वो कहाँ यूज होगी, आपके बिजनेस में यूज होगी। तो वहाँ पर बैंक आपसे Project Report माँगता है। जबकि अगर आपने होम लोन लिया है तो जरूरी नहीं है कि वो होम लोन, अ, वहाँ पर आप अपना ऑफिस ओपन करेंगे, वो आप पर्सनल भी यूज कर सकते हैं। अगर आप कोई पर्सनल लोन ले रहे हैं तो उसका तो नाम ही है पर्सनल लोन, तो आप अपने पर्सनल नीड्स को फुलफिल करने के लिए वो पर्सनल लोन लेते हैं। तो वहाँ पर बैंक को ना ये एनालाइज करने का, बिजनेस की प्रोजेक्ट को एनालाइज करने की नीड नहीं होती है, तो वहाँ पर बैंक आपसे Project Report नहीं माँगता है। वहाँ पर बहुत हायर चांस होते हैं कि वहाँ पर आपसे Projected Balance Sheet मांगी जाती है। अब अगर अब मैं यहाँ पे इस वीडियो में आपको ये नहीं बताऊंगा कि Project Report कैसे बनाई जाती है और Projected Balance Sheet कैसे बनाई जाती है। पूरा डिटेल में हम लोग कई बार इसको डिस्कस कर चुके हैं, पूरी प्लेलिस्ट अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, वहां से आप देख भी सकते हो। एंड हाँ, अगर आप लोग पहले से जुड़े हुए हो तो आपको पता होगा कि अगर आप सिंपल ये एक क्लिक से सिर्फ 10 मिनट में projected, प्रोविजनल, एस्टिमेटेड और Projected Balance Sheet बनाना चाहते हैं सिर्फ 10 मिनट में, तो आप इस सॉफ्टवेयर की मदद से बना सकते हैं। ये बहुत ही सिंपल सॉफ्टवेयर है। आपको बस क्या करना है, फर्स्ट ईयर पे जो एंट्री करनी है वो मैनुअल करनी है, उसके बाद एस्टिमेटेड और सारे प्रोजेक्टेड ईयर की balance sheet, profit and loss automatic बन जाएगा। तो ये है हमारा provisional, estimated and projected balance sheet का सॉफ्टवेयर। अब इसको कैसे यूज करना है, इसका पूरा डेमो वीडियो पड़ा हुआ है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और इसके अलावा ये जो Project Report है हमारी, इसको भी आप परचेज कर सकते हो और आप Project Report बना के बैंक को दे सकते हो, खुद के लिए भी और अपने क्लाइंट्स के लिए भी। तो जो Projected एस्टिमेटेड Balance Sheet का सॉफ्टवेयर है वह, वो है 149 का, और जो Project Report की यूटिलिटी है वो सिर्फ है 99 रुपीज की। तो 249, आई थिंक 249 में आप दोनों सॉफ्टवेयर परचेज कर सकते हो और इससे आपका काम बिल्कुल चुटकियों में हो जाएगा। आप इससे अपना खुद का या अपने क्लाइंट्स की Project Report और Projected Balance Sheet दोनों बना सकते हैं। I hope इस वीडियो में आपको क्लियर हो गया होगा कि Project Report क्या होती है एंड Projected Balance Sheet क्या होती है। देखिए, क्लाइंट आपके पास आएगा ना तो क्लाइंट को तो वैसे ही कुछ नहीं पता होता है, भाई वो ले मैन होता है, वो कोई प्रोफेशनल तो होता नहीं है। तो आप उसको बनाने से पहले कंफर्म करिए कि वो Project Report आपसे बनवाना चाह रहा है कि Projected Balance Sheet बनवाना चाह रहा है। इससे सबसे, सबसे अच्छा, अ, इसमें क्या है कि आप अपने क्लाइंट से बोलिए कि वो बैंक से, बैंक से बात कराएं। जो भी बैंक में जो, अ, क्रेडिट मैनेजर है या जो भी मैनेजर है, जो भी ऑफिसर है, आप सीधे उससे बात करिए और उससे उसकी रिक्वायरमेंट पूछिए कि आपको प्रॉपर बैलेंस शीट चाहिए तो उसको Projected Balance Sheet बना के दीजिए। और अगर, अगर वो कह रहा है कि नहीं हमें पूरा रेशियो वगैरह सब कुछ चाहिए, पूरा कंप्लीट एनालिसिस चाहिए, तो फिर आप उसको Project Report बना के दीजिए। ठीक हो गया जी। तो ये होता है दोनों डिफरेंस। कैसा लगा ये प्यारा सा वीडियो मुझे जरूर बताइएगा। ऐसे ही मजेदार वीडियो के लिए CA Mitra24 को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में।